हेडरूम सच में मुझे किसी और कार में इतना हेडरूम अभी तक नहीं मिला जितना थर्ड रो में मतलब जितना यह है कि आप इसे पोर्ट्रेट और लैंडस्केप कुछ इस तरीके से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तो अभी आप देख सकते हैं सिक्स फीट के अराउंड मेरी हाइट है और अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो मैं जो किस तरीके का यहाँ पर इस कार का 360 डिग्री कैमरा रहने वाला है। और यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं इसकी थर्ड रो में, देख सकते हैं कितना शानदार स्पेस है थर्ड रो में एक्सेस करने के लिए। BYD ने Launch कर दिया है इंडिया की पहली इलेक्ट्रिक सिक्स और 7 Seater MPV Car को, जो कि अभी आप हमारे सामने देख सकते हैं। अभी एक इलेक्ट्रिक कार है तो थोड़ा सा लोगों को संदेह हो जाता है कि कितना चलेगी, कितना इसमें बैटरी पैक दिया गया है। तो आपको बता दूं, सिंगल चार्ज में एक कार प्रोवाइड करते हैं 530 किलोमीटर्स की शानदार रेंज, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा शानदार है। और सेगमेंट ही क्या, अगर आप इसे डीजल और पेट्रोल कार से कंपेयर करते हैं तो वहाँ पर आप देखेंगे इस कार के प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा कम रहते हैं। तो इतने कम प्राइस पॉइंट पर आने वाली कार है, बहुत ही कमाल की लग्जरी हमें देखने के लिए मिलती है। सिक्स और 7 सीटर के साथ में आपको तीनों रो में AC vents, level two ADAS, कमाल का इंटीरियर, बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम, ऊपर की तरफ बड़ी पैनोरामिक सनरूफ, बहुत कुछ कमाल का मिलता है। आज की वीडियो में सब कुछ एक्सप्लोर करने वाला हूँ। फिलहाल ये इसका ब्लू वाला कलर है, यहाँ पर देखेंगे तो हाँ मेरे पास वाइट कलर भी है, दोनों को आपको दिखाऊंगा और क्या कुछ हमें मिलता है, इंटीरियर, एक्सटीरियर, स्पेसिफिकेशन, प्राइस, सभी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। और अभी मैं हूँ नोएडा सिक्सटी सिक्सटी थ्री के BYD showroom पर। अगर आप इस कार को देखना चाहते हैं, राइड लेना चाहते हैं और बुक करना चाहते हैं तो आ सकते हैं आप डायरेक्टली शोरूम पर, या फिर क्वेरी के लिए आप नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम कार की की के साथ में। यहाँ पर देखेंगे सुंदर सी यहाँ पर कार की की रहने वाली है, जिसमें हमें क्या कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं, लॉक, अनलॉक, और यहाँ पर प्रेस करके रखेंगे, दो बार प्रेस करेंगे तो इसके बूट ओपन हो जाता है। इस तरीके से ये आपको इलेक्ट्रिकल पावर टेल गेट देखने के लिए मिलता है। और एक बटन यहाँ पर और आपको दिया गया है जिससे कार का इग्निशन भी ऑन हो जाता है, ये देख सकते हैं। अभी कार ऑन हो चुकी है, तो ये यहाँ पर कार को ऑन करने के लिए दिया गया है। इसे प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर ये ऑफ भी हो जाता है। ये इस तरीके से वर्क करता है। तो काफ़ी शानदार सी की है, काफ़ी अच्छे अच्छे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। पीछे BYD की बैचिंग यहाँ पर दी गई है। और अंदर स्पेस आपको एक बार दिखा देता हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में ही। थ्री रो यहाँ पर इस कार में रहने वाली हैं। ये इसका 6 सीटर वेरिएंट है। तो यहाँ पर देखेंगे, अगर मैं इन सीट्स को ऊपर भी कर देता हूँ, ये देखेंगे अब मैंने इसकी थर्ड रो को भी एक्सेस यहाँ पर कर दिया है। उसके बाद भी आप देखेंगे मेरे पास सफिशिएंट काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर बूट स्पेस बच जाता है। और यहाँ पर छोटे मोटे टूल्स के लिए जगह मुझे देखने के लिए मिल जाती है। बूट लैंप जो कि हेलोजन में मुझे यहाँ पर मिल जाता है। ये कुछ कहानी है इसके बूट की। इलेक्ट्रिकल टेल गेट है तो सिर्फ हमें यहाँ बटन प्रेस करना है और ये अपने आप इस तरीके से स्विच करने से बंद हो जाता है। पीछे से एक बार आप इस कार की लुकिंग देखेंगे तो आपको कहीं से भी इस तरीके से नहीं लगने वाला है कि ये कोई भी MPV car है। काफ़ी ज़्यादा लुकिंग बनाई गई है, जिस तरीके से एक SUV car की रियर प्रोफाइल होती है उस तरीके की लुकिंग यहाँ पर कार की रहती है। अब शुरुआत कर लेते हैं वीडियो में कार की फ्रंट प्रोफाइल से। डोर पर रिक्वेस्ट सेंसर बटन कर दिया है यहाँ पर। और अभी ये देख सकते हैं आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट और ऑटो फोल्डेबल यहाँ पर इसके ओ आर मिलते हैं। एक बार ऑन कर लेते हैं इसके हेडलैम्प्स को और बढ़ते हैं सामने की तरफ। सबसे पहले आप इसकी फ्रंट प्रोफाइल देखेंगे तो यहाँ पर BYD कहता है कि ये इसका ड्रैगन फेस डिज़ाइन यहाँ पर इस कार का फ्रंट से रखा गया है। जिस तरीके से ड्रैगन का फेस सामने की तरफ से होता है उस तरीके का डिज़ाइन यहाँ पर इस कार का रखा गया है। इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा बोनट देखेंगे तो स्लोप नीचे की तरफ यहाँ पर बोनट का रहता है। इसके अलावा बात करें हेडलैम्प्स की, एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स हैं जिसमें थ्री प्रोजेक्टर्स यहाँ पर आपको मिलते हैं। नीचे की तरफ एलईडी डीआरएल्स हैं जिसमें बाई फंक्शनल एलईडी आपको इंडिकेटर का सेटअप मिलता है। एलईडी टेक्नोलॉजी की यहाँ पर बैचिंग भी मिल जाती है। यहाँ पर थोड़ा सा पियानो ब्लैक फिनिश और ब्लैक फिनिश का इस्तेमाल किया गया है, जहाँ पर थोड़ा एयर को अंदर जाने के लिए, एयर के फ्लो के लिए जगह यहाँ पर मिल जाती है, जो कि बिल्कुल आर पार है, नीचे से बंद नहीं है। कोई भी फॉग लैम्प की प्लेसमेंट नहीं मिलती है। बाकी यहाँ पर क्रोम आपको ज़रूर मिल जाता है। ऊपर यहाँ पर सिल्वर फिनिश थोड़ी सी मिल जाती है, जो कि मेट में थोड़ी सी सिल्वर फिनिश दी गई है। सेंटर में BYD की बैचिंग बड़ी सी क्रोम में आपको मिल जाती है। इसके अलावा फ्रंट में फ्रंट व्यू कैमरा यहाँ पर मिल जाता है। इसके अलावा नीचे देखेंगे लोअर ग्रिल के पार्ट पर तो यहाँ पर बड़ी सी रेडार की प्लेसमेंट है, क्योंकि इस कार के साथ में आपको लेवल टू का एडास सिस्टम भी दिया जाता है। जी हाँ, आपको इतने कम प्राइस पॉइंट पर यहाँ पर BYD ऑफर कर रहा है लेवल टू का एडास सिस्टम, सारी सेफ्टी के साथ में एक 7 Seater Car जिसमें शानदार स्पेस और आपको अच्छे खासे कमाल के फीचर्स मिल जाते हैं। बेसिकली बात करें तो BYD E6 का ही एक 7 सीटर और एक एक्स्ट्रा लग्जरी वाला ये वेरिएंट यहाँ पर ई मैक्स के नाम से हमारे सामने आ गया। इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी टाइम से ये आ रहा था, लेकिन अब इंडिया में भी इसे Launch कर दिया गया है। बात करें साइड प्रोफाइल की, ओवरऑल ये रहने वाली है। ये इसका वाइट कलर का वेरिएंट है और अभी जो हमारे पास अवेलेबल है वो इसका ब्लू कलर भी है, जो कि ये आप देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा प्यारा लुक लग रहा है। ओवरऑल साइड प्रोफाइल काफ़ी ज़्यादा इंस्पायरिंग लगेगी, थोड़ी थोड़ी अर्टिगा की तरह ही। बात करें व्हील्स की तो यहाँ पर व्हील्स का डिज़ाइन बदल दिया गया है ई सिक्स के मुकाबले। BYD की यहाँ पर बैचिंग है, फ्रंट में डिस्क ब्रेक है। बात करें साइज़ की तो सेवनटीन इंचज़ का होगा। जी हाँ, सेवनटीन इंचज़ का साइज़ रहने वाला है। टू ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी फाइव का टायर साइज़ मिल जाता है। ओवरऑल साइड प्रोफाइल में नीचे देखेंगे थोड़ी सी क्रोम फिनिश यहाँ पर दी गई है, क्रोम स्ट्रिप। बाकी ओ आर वी एम पर इंडिकेटर की प्लेसमेंट मिल जाती है। एन एफ सी की बैचिंग यहाँ पर आप देखकर समझ सकते हैं कि आपको इसमें डिजिटल की का भी ऑप्शन मिल जाता है, कार्ड की आती है वो भी ऑप्शन मिल जाता है। सिर्फ यहाँ पर उसे इस तरीके से प्रेस करेंगे और इसका डोर ओपन हो जाएगा। तो एन एफ सी का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। बाकी piano black finish, 360 degree camera के लिए साइड व्यू कैमरे की placement, blind spot detection mirrors यहाँ पर दिए गए हैं, तो ये देख सकते हैं आप। बाकी डोर हैंडल्स बॉडी कलर में मिलते हैं। ऊपर की तरफ रूफ रेल्स मिल जाती हैं।
ए पिलर बॉडी कलर में, बी पर पियानो ब्लैक फिनिश, सी पर पियानो ब्लैक फिनिश, बड़ा सा क्वार्टर ग्लास पैनल, स्पेस की यहाँ पर बैचिंग, क्योंकि बहुत ही कमाल का स्पेस आपको इस कार में देखने के लिए मिल जाता है। बंद कर देते हैं एक बार इसके हेडलैम्प्स को और कार को भी एक बार ऑफ कर देते हैं। बाकी ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर रूफ रेल्स दी गई हैं। रूफ आपको मिलती है पियानो ब्लैक फिनिश में यहाँ तक जहाँ पर सनरूफ है, यानी कि फुल्ली साइज पैनोरामिक सनरूफ मिल जाती है। पीछे की तरफ शार्क पिन एंटीना यहाँ पर दिया गया है। <clears throat> ऊपर की तरफ क्रोम स्ट्रिप और यहाँ पर क्रोम स्ट्रिप, तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम यहाँ पर इस कार की लुकिंग रहती है। ये देख सकते हैं आप किस तरीके की कार की लुकिंग है। मुझे बहुत ही कम लग रहा है पीछे की तरफ से कि ये एक एमपीवी कार है, बिल्कुल एक जिस तरीके से होती है ना कि एक एसयूवी कार, उस तरह की लुकिंग है। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो चार्जिंग सॉकेट्स दिए गए हैं, जिसमें आपको फास्ट और होम चार्जर दोनों के ही ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। चार्जिंग टाइम क्या कुछ रहने वाला है, बहुत ही जल्दी चार्ज हो जाती है, तीस से चालीस मिनट में टेन से एट्टी परसेंट तक चार्ज हो जाती है, वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं क्या कुछ टाइमिंग है। और बाकी रियर में भी यहाँ पर डिस्क ब्रेक दिए गए हैं और उसी तरीके का सेटअप रहने वाला है जिस तरीके से फ्रंट में था। और एक बार ऑन कर देते हैं अगेन इसके हेडलैम्प्स को, क्योंकि एक बार रियर से भी आपको थोड़ा सा दिखाना है। तो रियर में चेकआउट करेंगे टेल लैम्प्स को, तो टेल लैम्प्स का डिज़ाइन ई सिक्स के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। थोड़ा थोड़ा क्यूब टाइप का यहाँ पर एलिमेंट का इस्तेमाल किया गया है। पूरी कनेक्टिंग वाली टेल लाइट आपको यहाँ पर मिलती है, देख सकते हैं। और लुकिंग जो है ना इसकी थोड़ी सी ऐसी आती है कि सेपरेट वाली टेल लाइट है, क्योंकि ये जो पार्ट है यहाँ तक और बाकी इसके बाद में छोटा सा पार्ट है जो इन्हें कनेक्ट कर देता है। तो बहुत ही कमाल की लुकिंग यहाँ पर लगती है। BYD के ऊपर बैचिंग दी गई है। रियर में वाइपर है, डिफोगर है, हाई माउंट स्पॉट लैंप है, पीछे की तरफ शार्क पिन एंटीना मिल जाता है। इसके अलावा इधर आपको मिलती है ईवी की बैचिंग और इस साइड में BYD E Max seven की बैचिंग मिल जाती है। रियर बम्पर पर आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे, रिफ्लेक्टर्स और यहाँ पर क्रोम स्ट्रिप सेंटर में पियानो ब्लैक फिनिश का इस्तेमाल मिल जाता है। यह है कहानी कार के रियर प्रोफाइल की। अब बढ़ते हैं कार के इंटीरियर की तरफ और शुरुआत करते हैं एक बार इसकी फर्स्ट रो के साथ में। तो यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट रो में ये कुछ रहने वाला है कार का इंटीरियर, जो कि हमें BYD की कार्स में हमेशा देखने के लिए मिलता है। बड़े बड़े साइज़ के इंफोटेनमेंट सिस्टम, भर भर कर फीचर्स और एक प्रीमियम इंटीरियर, तो वो यहाँ पर भी रखा गया है। बाकी सेकंड रो में कार की लेंथ बहुत ज़्यादा कमाल की है, 4.7 मीटर्स की यहाँ पर कार की लेंथ रहने वाली है। इनोवा हाई क्रॉस से 19-20 की यहाँ पर कम रह जाती है। बाकी देखते हैं यहाँ पर डोर पे, भाई साहब ये देखिए इस सेगमेंट की कार में यहाँ पर सॉफ्ट टच है, यहाँ पर सॉफ्ट टच है, यहाँ पर वुडन फिनिश देख सकते हैं आप दी गई है, सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स मिलते हैं, यहाँ पर सिल्वर फिनिश, यहाँ पर अगेन सॉफ्ट टच, नीचे यहाँ पर बस आपको पूरे डोर में हार्ड प्लास्टिक दी गई है, नीचे स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। की से ही कर देते हैं, ये देख सकते हैं ये कुछ एनिमेशन है कार के होने होने के बाद में। अभी कार हो चुकी है ऑन, एसी, एसी को करना है मंदा, यहाँ पर कर दिया बंद, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वन टच डाउन आपको मिलती हैं इसकी चारों पावर विंडो। इसके अलावा क्या कुछ दिया गया है, इसके अलावा हमें मिल जाता है इसके साइड मिरर्स के कंट्रोल यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा सीट के एडजस्टमेंट एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो सीट के एडजस्टमेंट आप देखेंगे यहाँ पर six way electrical power adjustment आपको ड्राइवर साइड की सीट देखने के लिए मिलती है। काफ़ी अच्छा खासा सा लंबा सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है, तो इसके एडजस्टमेंट होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा वेंटिलेटेड सीट्स भी यहाँ पर हमें मिल जाती हैं। बात करें इंटीरियर की, ये कुछ रहने वाला है कार का इंटीरियर। डिजिटल मीटर मिलता है जिसमें एनालॉग स्पीड और आरपीएम मीटर है। सेंटर में कलरफुल एमआईडी यहाँ पर दी गई है। क्रूज़ कंट्रोल्स मिल जाते हैं जिसके कंट्रोल स्टीयरिंग पर दिए गए हैं। डीगट स्टीयरिंग व्हील है, थ्री स्पोक BYD की सेंटर में प्यारी सी badging, piano black finish, chrome finish की यहाँ पर बैच वो मिल जाती है थोड़ी सी एलिमेंट्स। बाकी यहाँ पर क्रूज़ कंट्रोल, 360 डिग्री कैमरा के लिए स्विच, जो कि आप देख सकते हैं किस तरीके का यहाँ पर इस कार का 360 डिग्री कैमरा रहने वाला है। साइड में देख रहे हैं ना कितना ज़्यादा क्लियर यहाँ पर कार का ओवरऑल 360 डिग्री कैमरा यहाँ पर हमें दिया गया है। ये कुछ कहानी रहती है। थ्री डी में देखेंगे तो ये ये रहता है कार का 360 डिग्री कैमरा। इसके अलावा इंफोटेनमेंट सिस्टम का साइज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ज़्यादा बड़ा है। इसमें जो खास बात है वो ये है कि आप इसे पोर्ट्रेट और लैंडस्केप कुछ इस तरीके से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरीके से स्विच कर सकते हैं। तो यहाँ पर BYD आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं, पूरी तरीके से एक टैब यहाँ पर ऑफर कर देता है। देख सकते हैं कितना सब कुछ यहाँ पर मिल जाता है। Android Auto, wireless Apple CarPlay, BYD assist, photo आपने क्लिक किए हैं वो सब स्टोरेज, बाकी सब चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं। स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, वो सभी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की यहाँ पर आपको डिस्प्ले इस कार में देखने के लिए मिल जाती है। बात कर रहे थे मीटर की, तो यहाँ पर और स्टीयरिंग व्हील पर कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम के लिए, वॉल्यूम के लिए, मोड स्विच करना है अगर आपको यहाँ पर ब्लूटूथ और बाकी सभी चीज़ों के लिए, तो ये कुछ कंट्रोल्स रहते हैं इस कार के। आप यहाँ से भी क्लिक करके इसे रोटेट कर सकते हैं। इस तरीके से पूरा सेटअप रहता है। आप एक बार नीचे डोर पर देखेंगे तो यहाँ पर रिफ्लेक्टर भी आपको दिया गया है। बात करें इंटीरियर की, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सा यहाँ पर कार का इंटीरियर रहता है। वुडन फिनिश भी यहाँ पर दी गई, देखेंगे कितनी प्यारी सी यहाँ पर वुडन फिनिश मिल जाती है। डैशबोर्ड पर कोई भी सॉफ्ट टच तो नहीं है, लेकिन मटेरियल काफ़ी अच्छा यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। बाकी सेंटर में मिल जाते हैं आपको इसके एसी वेंट्स, यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग पैड भी दिया गया है। ये यहाँ से ओपन होता है क्या? नहीं, ये तो एनएफसी के लिए वायरलेस चार्जिंग पैड यहाँ पर मिल जाता है। इसके अलावा ये देखेंगे आप, इसमें BYD कहता है कि ये इस पर आपके फिंगरप्रिंट के निशान नहीं पड़ते हैं, इस तरीके के मटेरियल से बनाएगा, मतलब थोड़े बहुत ही पड़ेंगे अगर पड़ेंगे भी तो। बाकी यहाँ पर काफ़ी प्यारा सा आ गया है इसे शिफ्ट करने के लिए गियर शिफ्टर, और बाकी parking mode, reverse, neutral driving, यहाँ पर कुछ और कंट्रोल्स मिल जाते हैं। एसी के कंट्रोल आपको यहीं पर दिए गए हैं। मोड स्विच करना है वो स्विच यहाँ पर दिया गया। ये कुछ कंट्रोल हैं। सेंटर में आपको यहाँ दो कप होल्डर्स और पियानो ब्लैक फिनिश मिलेगी। फ़ोन होल्डर यहाँ पर मिल जाता है। आर्म रेस्ट में अच्छा खासा स्पेस दिया गया है। और यहाँ पर एक बारह वोल्ट का सॉकेट, एक टाइप सी पोर्ट, एक यूएसबी पोर्ट और एक छोटा का टाइप चिप विप लगाने के लिए कुछ यहाँ पर अजीब तरीके का पोर्ट दिया गया है। ये ये कुछ कहानी रहती है फर्स्ट रो की, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सी। ऊपर की तरफ डे नाइट वाले I R V M दिए गए हैं जो कि आपको मैनुअल मिलते हैं। सनरूफ के कंट्रोल यहाँ पर आपको मिल जाते हैं लाइट के साथ में। ये देखेंगे इस तरीके से लाइट के कंट्रोल हैं, ये करेंगे। इलेक्ट्रिकल आपको मिलती है पूरी तरीके से सनरूफ। ये आप देखेंगे किस तरीके से यहाँ पर पूरी की पूरी सनरूफ रहने वाली है, कितने बड़े साइज़ की यहाँ पर कार की सनरूफ हमें देखने के लिए मिलती है। साइज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कार की लेंथ क्या होगी, इतनी बड़ी सनरूफ हमें देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर देखेंगे तो वैनिटी मिरर है लाइट्स के साथ में, इधर भी वैनिटी मिरर है लाइट्स के साथ में, एलईडी में लाइट का पूरा सेटअप है। तो ये कुछ कहानी है कार के इंटीरियर की, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगी मुझे इसका इंटीरियर। बाकी दो वेरिएंट्स में ये कार आती है, वो जानकारी आगे हम आपको देखेंगे देंगे। वेंटिलेशन सीट्स का आप देखेंगे कहीं पर भी आपको कंट्रोल नहीं मिला, तो वो कहाँ से अगर आपको करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना होगा। ये वेंटिलेशन सीट्स के लिए यहाँ पर इस तरीके से मिल जाता है वेंटिलेशन शीट्स, एयर प्योरीफायर और इनकी एसी की सेटिंग। आप कहाँ पे आपको फ्लो चाहिए वो सभी चीज़ें यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। वेंटिलेटेड सीट सिर्फ आपको फर्स्ट रो में ही देखने के लिए मिलती है, तो वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी ये जो मज़ा है ये BYD की कार्स में हमेशा देखने के लिए मिलता है। एटो थ्री में भी है, सील में भी है और इसमें भी है, तो काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। बाकी कंट्रोल्स आपको सारे मैंने दिखाई दिए हैं क्या कुछ है। वाइपर के यहाँ हैं और ऑटो हाई बीम के साथ में यहाँ पर मिल जाते हैं। हेडलैम्प्स के control, tyre pressure monetisation system यहाँ पर है। ऑटोमेटिक लाइटिंग ये देख सकते हैं अभी ऑफ हो चुकी है। तो इस तरीके से पूरा वर्क करता है। बाकी और कुछ रानी है, चलते हैं सेकंड रो में। अब चलते हैं सेकंड रो में। सीट को एडजस्ट कर दिया है मैंने अपनी हाइट के हिसाब से और यहाँ पर चलते हैं अब कार की सेकंड रो में। डोर, तो सेकंड रो में क्या कुछ नज़ारा है जी ये देख लीजिए। डोर पर वही वुडन फिनिश आपको मिलेगी, सॉफ्ट टच मटेरियल का इस्तेमाल मिलेगा। ऑटो अप डाउन के साथ में इसके आपको ग्लासेस मिलेंगे, स्पीकर ग्रिल मिल जाती है, बोतल होल्डर बड़े साइज़ का यहाँ पर दिया गया है। बाकी इंटीरियर में दिख ही रहा है यार, बहुत ही अच्छा स्पेस है। अगर आपको थर्ड रो में एक्सेस करना है तो उसके लिए बता दूं, सबसे पहले इस तरीके से आप इसे, ये आपको बैक सपोर्ट के लिए देखने के लिए मिलता है।
यहाँ से भी आप एडजस्ट कर सकते हैं क्योंकि ये स्लाइडिंग वाली आपको सीट मिल जाती है। इस तरीके से मैनुअली आप इसे आगे कर देंगे और यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं इसकी थर्ड रो में, देख सकते हैं कितना शानदार स्पेस है थर्ड रो में एक्सेस करने के लिए। पर पहले बात करेंगे हम इसकी सेकंड रो के बारे में ही। तो इसे मैं पूरी तरीके से एक बार पीछे कर देता हूँ और इससे भी, और यहाँ पर ये कुछ नज़ारा रहने वाला है इसकी सेकंड रो में। बड़े बड़े साइज़ की कैप्टन सीट्स हैं, आर्म रेस्ट आपको एडजस्टेबल, एडजस्टेबल हेड रेस्ट, ऊपर की तरफ पैनोरामिक सनरूफ, भरपूर चीज़ें मिल जाती हैं। चलते हैं कार के अंदर। तो अभी फ्रंट सीट जो है इसकी वो मेरी हाइट के अकॉर्डिंग सेट हो चुकी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना शानदार स्पेस देखने के लिए मिलता है। नी रूम अच्छा खासा है, अंडर थाई सपोर्ट कमाल का है और बैक सपोर्ट और बाकी हेड रूम वो भी सभी चीज़ें कमाल की मिल जाती हैं। दो ही कैप्टन सीट्स आपको मिलती हैं इसकी सेकंड रो में, यानी कि भरपूर आपको लग्जरी यहाँ पर मिलने वाली है। कंफर्ट बहुत ही ज़्यादा कमाल का रहने वाला है। सेंटर में देखेंगे कोई भी यहाँ पर हम्प नहीं है, तो यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा स्पेस मिलेगा, कोई भी परेशानी नहीं होती है। बाकी यहाँ पर बिल्ड योर ड्रीम की बैचिंग और एसी के कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं। नीचे टाइप सी और एक यूएसबी पोर्ट यहाँ पर दिया गया है। फ़ोन रखने के लिए थोड़ी सी जगह मिल जाती है। ऊपर की तरफ देखेंगे सेकंड रो में एसी वेंट्स जो हैं वो यहाँ पर इसके रूफ पर दिए गए हैं। एलईडी में लाइटिंग का सेटअप सेकंड रो में भी मिल जाता है और सॉफ्ट क्लोजिंग के साथ में ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं। बड़े साइज़ की पैनोरामिक सनरूफ यहाँ पर है। बाकी इसका प्लेट यहाँ पर BYD की बैचिंग के साथ में। एक बार आप चेकआउट कीजिए थर्ड रो में स्पेस और सेकंड रो में। तो अभी आप देख सकते हैं सिक्स फीट के अराउंड मेरी हाइट है और अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो मैं जो ठीक मेरी पोजीशन है एक तरीके से लेग रूम और बाकी सभी चीज़ें वो कुछ ये रहती है कि अभी मैं ठीक बैठा हूँ। बाकी यहाँ पर एडजस्टेबल आर्म रेस्ट मुझे मिल जाते हैं, कहीं भी इन्हें सेट कर सकता हूँ। अब मुझे अगर एक्सेस करना है इसकी थर्ड रो में तो मैं इसे कुछ इस तरीके से फोल्ड करके और यहाँ से भी जा सकता हूँ, लेकिन मुझे एक और ऑप्शन मिलता है जैसे कि मैंने अभी दिखाया था, इसे फोल्ड करके भी जा सकता हूँ। तो फिलहाल मैं इसे सीट को सेट करके और यहीं से निकल जाता हूँ और आप देखिए थर्ड रो में स्पेस। तो ये देखिए मेरी सिक्स फीट के अराउंड हाइट और भाई मुझे कोई भी परेशानी नहीं हुई है इसकी थर्ड रो में एक्सेस करने के लिए। तो ये सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट है। तो यहाँ पर ही देख लीजिए आप कि मुझे कितना स्पेस मिल रहा है। बहुत ही अच्छा स्पेस यहाँ पर मुझे दिया गया है। ये देख सकते हैं नी रूम बहुत इनफ है। हेड रूम सच में मुझे किसी और कार में इतना हेड रूम अभी तक नहीं मिला जितना थर्ड रो में, मतलब जितना यहाँ पर मिल रहा है। अच्छा हेड रूम है, अच्छी बैक सपोर्ट। पीछे क्या मिल रहा है, कप होल्डर यहाँ दोनों साइड दिए गए हैं। एसी वेंट थर्ड रो में भी मुझे मिल जाते हैं, देख सकते हैं। एयर बैग टोटल आपको सिक्स एयर बैग स्टैंडर्ड मिलते हैं इसके बेस वेरिएंट से ही। इसके अलावा एडजस्टेबल यहाँ पर हेडरेस्ट मुझे मिल जाते हैं इस तरीके से थर्ड रो में भी। तो अब ये देखिए, ये कंफर्ट रहने वाला है जी थर्ड रो में। अच्छा स्पेस, अच्छा लेग रूम, अच्छा अंडर थाई सपोर्ट, मतलब ये है कि लॉन्ग रूट पर अगर मुझे जाना है इस कार में तो मैं जा सकता हूँ। ग्रैब हैंडल्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। तो क्या चाहिए और भाई, अच्छी कुशनिंग वाली सीट्स हैं, अच्छा स्पेस है, और इलेक्ट्रिक कार है, प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है, सिर्फ बेस वेरिएंट की बात करूँ प्राइस शुरू हो जाती है छब्बीस लाख नब्बे हज़ार रुपये के साथ में। तो इतने कम प्राइस पॉइंट पर इनोवा हाई क्रॉस का बेस वेरिएंट आता है। तो अगर आप उसकी जगह इसे लेते हैं तो आपको एक तो स्पेस कमाल का मिलेगा, लग्जरी कमाल की, और फ्यूल की कोई दिक्कत ही नहीं भाई, इलेक्ट्रिक कार है। और आपको बता दूं कि अगर आप इसके बड़े बैटरी पैक के साथ में इस कार को लेते हैं तो वहाँ पर 530 किलोमीटर्स की आपको सिंगल चार्ज में रेंज मिलती है। तो ये कुछ कहानी है इसकी इंटीरियर की, सारी चीज़ें आपको दिखा दी हैं मैंने। बाकी अब चलते हैं एक बार बाहर और बात कर लेते हैं इसमें टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, वेरिएंट, सभी चीज़ें आपको समझा देता हूँ। तो एक बार ओपन कर लेते हैं कार के हुड को और यहाँ पर देख लेते हैं क्या कुछ मिलता है। तो ये देखिए, सबसे पहले तो इलेक्ट्रिकल टेलगेट यहाँ हुड मिलता है आपको। यहाँ पर पूरी यहाँ पर कवरिंग दी गई है, इंसुलेशन, बाकी बीडिंग वीडिंग पूरी तरीके से अच्छी पैकेजिंग मिलती है। यहाँ पर प्लास्टिक का इस्तेमाल है। और यहाँ पर आकर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इसकी मोटर और मोटर के कंट्रोलर और बाकी सभी यूनिट्स की प्लेसमेंट आपको यहाँ पर मिल जाती है। नीचे पूरी तरीके से आपको ऐसी नॉर्मल पैकेजिंग नहीं दी गई, देख सकते हैं पूरी अच्छी खासी मजबूत यहाँ पर पैकेजिंग नीचे से इसके फ्लोर पर दी गई है, हुड के नीचे भी तो अच्छी पैकेजिंग है। बाकी आठ साल की आपको वारंटी या फिर एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर्स की वारंटी मिलती है इसके मोटर और कंट्रोलर और बाकी सभी डीसी, बाकी सभी चीज़ों पर। और पचास हज़ार की छोटी रकम पर आप इस कार को अपने लिए बुक कर सकते हैं। ये कुछ कहानी है BYD की। तो अभी तक आपने देखा है इसका वाइट वाला कलर, इसके अलावा यहाँ पर ब्लू कलर अभी जो अवेलेबल है इसे भी देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा प्यारी लुकिंग यहाँ पर ये प्रोवाइड कर लेता है। अब बात कर लेते हैं इस कार में आने वाले वेरिएंट्स के बारे में। दो वेरिएंट्स में इस कार को बेसिकली डिवाइड किया गया है, प्रीमियम और सुपीरियर। बात करें प्रीमियम की तो उसमें हमें ऑफर किया जाता है 55.4 किलोवाट आवर का ब्लेड बैटरी पैक। यहाँ पर लिथियम आयन बैटरी पैक नहीं है, ब्लेड बैटरी पैक का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लिथियम आयन बैटरी पैक के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एडवांस होता है और उसमें आपको रिस्क भी ज़्यादा कम, कम होता है कि बैटरी में कोई नुकसान हो गया, फट गई, आग लग गई, इस तरह की दिक्कतें ब्लेड बैटरी में लिथियम आयन बैटरी के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कम होती है। तो 55.4 किलोवाट आवर का बैटरी, बैटरी पैक मिल जाता है प्रीमियम वेरिएंट में, जिसमें हमें 420 किलोमीटर्स की रेंज मिल जाती है। सिक्स और 7 सीटर आपको प्रीमियम और सुपीरियर दोनों में ही ऑप्शन मिल जाते हैं। बात करें सुपीरियर की तो 71.8 किलोवाट आवर का ब्लेड बैटरी पैक इस्तेमाल किया गया, जिससे प्रोवाइड करता है 530 किलोमीटर्स की सिंगल चार्ज में रेंज। और ये वाला वेरिएंट जाता है सुपीरियर ज़ीरो टू हंड्रेड सिर्फ 8.6 सेकंड में, और प्रीमियम जाने में टाइम लेता है 10.1 सेकंड। तो इतना कुछ डिफरेंस है। बाकी सिक्स और 7 सीटर दोनों के ऑप्शन आपको दोनों वेरिएंट्स में ही देखने के लिए मिल जाते हैं। बात करें प्राइस के बारे में, प्रीमियम वेरिएंट की प्राइस शुरू हो जाती है सिर्फ छब्बीस लाख नब्बे हज़ार रुपये के साथ में। सिक्स सीटर की 7 सीटर लेते हैं तो सत्ताईस लाख पचास हज़ार रुपये कॉस्ट करती है। और सुपीरियर वेरिएंट की शुरू होती है उनतीस लाख तीस हज़ार रुपये से, और अगर आप 7 सीटर वेरिएंट लेते हैं तो वहाँ पर कॉस्ट करते हैं उनतीस लाख नब्बे हज़ार रुपये। ये सभी चीज़ें हैं, बाकी वारंटी और सभी चीज़ें आपके साथ शेयर मैं कर ही चुका हूँ। बाकी कार की लुकिंग आप एक बार और चेकआउट कर लीजिए। शोरूम पर आकर विजिट कर सकते हैं या फिर नंबर पर भी आप कॉल कर सकते हैं। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक और शेयर करना यार बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।